वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करेंगे फैनकोड E C S T ten Belgium के दोस्तों आज के थर्ड क्वार्टर फाइनल मैच के बारे में। यह मैच दोस्तों MECC और ICCB के बीच खेला जाएगा। बता दूं दोस्तों यह मैच शाम को चार बजे से स्टार्ट होगा। और एक बात का ध्यान रखिएगा दोस्तों, इस मैच का मैंने पूरा match detail, player stats, combination, small league में आप किस प्लेयर को ट्राई कर सकते हो, ग्रैंड लीग में दोस्तों कौन से प्लेयर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, दोस्तों सभी कुछ इस वीडियो में मैंने आप सभी के लिए प्रोवाइड किया है। बस दोस्तों एक बात का आप ध्यान रखना, जो मैं आपको अभी कॉम्बिनेशन बताऊंगा उसमें कोई प्लेयर नहीं खेलता है तो दोस्तों आप तुरंत टेलीग्राम के साथ तुरंत जुड़ जाइएगा। टेलीग्राम चैनल पे दोस्तों मैं आपको फाइनल स्मॉल लीग का कॉम्बिनेशन प्रोवाइड कर दूंगा, उसी के साथ दोस्तों आप कॉन्टेस्ट ज्वाइन करना और विन करना। और दोस्तों बता दूं टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी मिल जाएगा और साथ ही साथ दोस्तों कमेंट सेक्शन में भी फर्स्ट कमेंट पिन किया हुआ मिल जाएगा, ज्वाइन कर लीजिएगा दोस्तों टेलीग्राम चैनल को। दोस्तों आपने अभी तक यूट्यूब चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों आप यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना और दोस्तों सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन का घंटी जरूर बजा देना, जिससे दोस्तों मेरे आने वाले वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। दोस्तों नेक्स्ट वीडियो आज का ही फोर्थ क्वार्टर फाइनल मैच का रहने वाला है, तो मिस मत कीजिएगा दोस्तों। चलिए दोस्तों अब हम लोग बात कर लेते हैं इस मैच में कॉम्बिनेशन कैसे बनाएंगे। दोस्तों स्टार्ट करते हैं विकेट कीपिंग सेक्शन से। विकेट कीपिंग सेक्शन में दोस्तों आपके पास दो बेहतरीन चॉइस है। एक तो दोस्तों टी सरन का चॉइस है। टी सरन बहुत ही अच्छे प्लेयर है, आपको ओपनिंग में दिखेंगे। पूरे टूर्नामेंट में देखो तो इन्होंने आठ मैच खेले, आठ मैच में दोस्तों इकतालीस के एवरेज से इन्होंने आपको फैंटेसी पॉइंट दिए। वहीं दोस्तों सेकेंड ऑप्शन भी सेम एस तापी, दोनों ही दोस्तों सेम प्लेयर है। एस तापी का भी दोस्तों सेम ओपनिंग करेंगे और इस टूर्नामेंट में आठ मैच खेले और चालीस के एवरेज से इन्होंने आपको फैंटेसी पॉइंट दिया है। दोनों ही दोस्तों बैट्समैन ओपनिंग में आते हैं, दोनों ही हार्ड हिटर बैट्समैन है और दोनों ने दोस्तों इक्वल फैंटेसी पॉइंट आपको प्रोवाइड किया है। तो दोस्तों आप दोनों में से किसी को भी अपने टीम में रख सकते हो। मैं दोस्तों अभी के लिए टी सरन के साथ जा रहा हूँ, लेकिन दोस्तों एस तापी भी बहुत ही अच्छे खिलाड़ी है, दोनों में से आप दोस्तों किसी को भी रख लेना। बात कर ले दोस्तों बैटिंग सेक्शन से तो के चीमा बहुत ही अच्छे प्लेयर है, हार्ड हिटर बैट्समैन है, ओपनिंग में आपको दिख जाएंगे। और बता दूं दोस्तों इनका टूर्नामेंट का एवरेज देखो तो ठीक ठाक रहा है, छः मैच इन्होंने खेला है, फोर्टी फाइव के दोस्तों एवरेज से इन्होंने आपको फैंटेसी पॉइंट दिया है। तो अच्छे प्लेयर है, आप टीम में जरूर ट्राई कर सकते हो। फोर्टी एट परसेंट सिलेक्शन है, लेकिन दोस्तों मुझे उम्मीद है ये सिलेक्शन परसेंटेज बढ़ सकता है। नीचे से दोस्तों बात करें तो एम उल्ला दोस्तों आज के ये सबसे बड़े आपके लिए ट्रम्प कार्ड प्लेयर रहने वाले इस मैच में। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि देखो इनका नाम तो आपको बैटिंग सेक्शन में दिख रहा है, लेकिन बता दो ये सिर्फ और सिर्फ आपको बॉलिंग से पॉइंट देंगे। अभी तक टूर्नामेंट में छः मैच खेले, छः मैच में दोस्तों इन्होंने आपको चालीस के एवरेज से कंप्लीट पॉइंट दिया है। और बता दो दोस्तों ये दो ओवर कंप्लीट सभी मैच में करेंगे, ऐसा नहीं है कि एक एक ओवर बॉलिंग करते हैं, दो ओवर दोस्तों सभी मैच में करते हैं और विकेट प्रोवाइड करते हैं। तो मेरे लिए दोस्तों इंपॉर्टेंट पिक है, ट्रम्प कार्ड प्लेयर है दोस्तों, मैं अपनी टीम में जरूर ट्राई करूंगा। नीचे से यार मोहम्मद दोस्तों इनका सिलेक्शन परसेंटेज सेवेंटी वन है, लेकिन बता दो दोस्तों ये बैटिंग करने फोर्थ राउंड आए गए और उतने खास प्लेयर नहीं है। ये आपको पंद्रह रन, बीस रन, दस रन ऐसे स्कोर करके दे सकते हैं, लेकिन दोस्तों पैंतीस रन, चालीस रन ऐसे दोस्तों स्कोर इन्होंने अभी तक तो टूर्नामेंट में एक भी मैच में नहीं किया है। आप इनका एवरेज से ही देख सकते हो, अभी तक पूरे टूर्नामेंट में देखो तो इन्होंने दोस्तों काफ़ी आठ मैच खेल लिया और दोस्तों बता दूं मात्र सत्ताईस के एवरेज से इन्होंने आपको फैंटेसी पॉइंट प्रोवाइड किया। That's why दोस्तों मैं इन्हें ड्रॉप करके चलूँगा। सिलेक्शन परसेंटेज बहुत ज़्यादा है लेकिन मैं दोस्तों ड्रॉप करूँगा। नीचे से आप ए पोथी को ट्राई कर लेना ना यार, बहुत ही अच्छे खिलाड़ी है, बॉलिंग बैटिंग दोनों करते हैं। सभी मैच में दोस्तों ये बॉलिंग नहीं कराएंगे, जिस मैच में दोस्तों टीम को इनका जरूरत पड़ेगा ये बॉलिंग करने आएंगे और आपको विकेट प्रोवाइड करेंगे। और बैटिंग से दोस्तों ये थर्ड राउंड बैटिंग करने आते हैं और आपको अच्छे से स्कोर करके दे सकते हैं, हार्ड हिटर बैट्समैन है, तो काफ़ी क्वालिटी प्लेयर है दोस्तों, आप इन्हें जरूर अपने टीम में ट्राई कर सकते हो। नीचे से आपको ए सुदर्शन दिखेंगे। देखो स्टार्टिंग तो इन्होंने टूर्नामेंट का बहुत ही सुपर्ब किया था, फर्स्ट ही मैच में दोस्तों इन्होंने सिक्सटी रन का स्कोर किया, लेकिन दोस्तों अभी इनका रिसेंट फॉर्म बहुत ज़्यादा खराब चल रहा है। आप पूरे टूर्नामेंट का इनका एवरेज देख लो तो आपको काफ़ी सॉलिड लगेगा। छः मैच खेले पैंतीस का दोस्तों एवरेज से इन्होंने आपको फैंटेसी पॉइंट प्रोवाइड किया है। लेकिन दोस्तों बता दूं इनका स्टार्टिंग में काफ़ी अच्छा बैटिंग किया टूर्नामेंट की, लेकिन जैसे जैसे टूर्नामेंट दोस्तों एंड कर रहा था इनका परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा नीचे गिर रहा था। That's why दोस्तों सिलेक्शन परसेंटेज भी कम है और मैं दोस्तों इन्हें ड्रॉप करके चल रहा हूँ। दोस्तों आप ए सुदर्शन को जीएल में ट्राई कर सकते हो। नीचे से लास्ट ऑप्शन का बात करें तो दोस्तों आपके लिए जी बेरी बहुत ही अच्छे ऑप्शन है यार, इन्हें आप टीम में जरूर ट्राई करना। बॉलिंग बैटिंग दोनों करते हैं। फर्स्ट राउंड दोस्तों ये बैटिंग करने आते हैं, दो ओवर कंप्लीट बॉलिंग करते हैं, एक ओवर दोस्तों ये पावर प्ले में करेंगे, एक ओवर दोस्तों ये डेथ में करेंगे। पूरे टूर्नामेंट का परफॉर्मेंस देखो तो काफ़ी सॉलिड रहा है। अभी तक आठ मैच खेले, आठ मैच में दोस्तों इन्होंने आपको 51 के एवरेज से फैंटेसी पॉइंट प्रोवाइड किए हैं। तो इंपॉर्टेंट ऑप्शन है दोस्तों, टीम में जरूर रखना और ग्रैंड लीग में दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हो। नीचे से दोस्तों एक और मैं आपको ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी बताता हूँ। दोस्तों देखो इनका खेलने का चांस कम है, एफ सैफुल्ला का दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ, लेकिन खेले ना तो दोस्तों आप इन्हें टीम में जरूर ट्राई कर सकते हो। रीजन क्या है दोस्तों, एक ही मैच खेले लेकिन उस मैच में इन्होंने दोस्तों पच्चीस रन बैटिंग से स्कोर किए थे और फर्स्ट राउंड दोस्तों ये बैटिंग करने आए थे और बॉलिंग से एक ओवर बॉलिंग किए और एक विकेट लिए थे। तो काफ़ी अच्छे ऑप्शन रहेंगे, खेलेंगे तो हम लोग ट्राई करेंगे, अदरवाइज दोस्तों ड्रॉप करके ही चलेंगे। बात कर ले दोस्तों ऑलराउंडर सेक्शन से तो के सैफुल्ला बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट ऑप्शन है। विकेट टेकर दोस्तों बॉलर है, कंप्लीट दो ओवर बॉलिंग करेंगे और कभी-कभी दोस्तों ये दो ओवर में आपको चार विकेट भी प्रोवाइड कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों इन्होंने एक बार ये टूर्नामेंट में कर चुके हैं और सभी मैच में दोस्तों ये विकेट आपको देंगे और बैटिंग से भी दोस्तों ये आपको हार्ड हिटर बैट्समैन है, बैटिंग से भी पॉइंट दे देंगे। तो मेरे लिए दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट ऑप्शन है, आप इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हो। नीचे से ए नासिर दोस्तों सभी लोगों के कैप्टन होंगे और होने भी चाहिए, खिलाड़ी ही दोस्तों बहुत ही ज़बरदस्त है। परफॉर्मेंस देख लो तो अभी तक आठ मैच खेले और आठ मैच में दोस्तों इन्होंने आपको 82 के एवरेज से फैंटेसी पॉइंट प्रोवाइड किया। That means एक मैच में ये आपको 82 फैंटेसी पॉइंट प्रोवाइड कर रहे हैं। बता दूं दोस्तों ये दो ओवर कंप्लीट बॉलिंग करेंगे और ओपनिंग में नहीं तो दोस्तों ये फर्स्ट राउंड आपको बैटिंग करने आ जाएंगे। तो सोच लो बहुत इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है, ड्रॉप मत करना, ठीक ना। मैं दोस्तों ड्रॉप नहीं कर सकता। नीचे से डी सिंह, दोस्तों ये खिलाड़ी मुझे बहुत ही सुपर्ब लगता है। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि देखो ये कोई मैच में आपको बैटिंग से बहुत ज़्यादा पॉइंट दे देगा, कोई मैच में दोस्तों ये आप, ये आपको बॉलिंग से बहुत ज़्यादा पॉइंट दे देगा, और मान के चलो बॉलिंग से पॉइंट नहीं दे पाया, बैटिंग से पॉइंट नहीं दे पाया, दोस्तों बता दूं ये आपको कैच करके पॉइंट दे देता है। और एक दो कैच नहीं करता है, तीन से चार कैच दोस्तों ये एक ही मैच में कर लेता है। फील्डर बहुत ही ज़बरदस्त है। तो ऐसे खिलाड़ी को दोस्तों मैं नहीं ड्रॉप करूंगा दोस्तों, क्योंकि ये थ्री डी प्लेयर है, बॉलिंग बैटिंग सभी करते हैं। बैटिंग करनी है सेकेंड राउंड आ जाएंगे, बॉलिंग दोस्तों एक से दो ओवर कंप्लीट बॉलिंग करेंगे, विकेट भी प्रोवाइड करते हैं। पूरे टूर्नामेंट में देख लो अभी तक इन्होंने कैसा परफॉर्मेंस किया, तो पाँच मैच इन्होंने खेला है और पाँच मैच में दोस्तों इन्होंने सेवेंटी वन के एवरेज से इन्होंने आपको फैंटेसी पॉइंट प्रोवाइड किया है। That's why दोस्तों मैं बोल रहा था इन्हें आप ड्रॉप मत करना, सिलेक्शन परसेंटेज कम है, लेकिन मुझे उम्मीद है कि ये बढ़ सकता है। नीचे से एस कुमार दोस्तों उतने खास ऑप्शन नहीं है, ग्रैंड लीग में ट्राई करना हो तो करना, अदरवाइज दोस्तों ड्रॉप करके चलना। नीचे से दोस्तों सबसे बड़े ऑप्शन है दोस्तों iccb के लिए आर गोरी, बहुत ही अच्छे खिलाड़ी है, सेकेंड राउंड बैटिंग करने आएंगे, दो ओवर कंप्लीट बॉलिंग करेंगे और विकेट प्रोवाइड करेंगे। पूरे टूर्नामेंट में दोस्तों इन्होंने बहुत ही अच्छा बैटिंग भी किया और बॉलिंग भी किया है। छः मैच अभी तक दोस्तों इन्होंने खेला है पूरे टूर्नामेंट में और सेवेंटी के दोस्तों एवरेज से इन्होंने आपको फैंटेसी पॉइंट प्रोवाइड किया है। इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, कैप्टन वाइस कैप्टन भी दोस्तों आप इन्हें स्मॉल लीग में कर सकते हो। नीचे से एक और मैं आपको इंपॉर्टेंट पिक बता देता हूँ दोस्तों, ए स्टोरी। ये दोस्तों iccb टीम के लिए कैप्टन है, दो ओवर कंप्लीट बॉलिंग जरूर करते हैं बट परफॉर्मेंस बहुत ही खराब रहा है। इनका परफॉर्मेंस देख लो पूरा टूर्नामेंट में आठ मैच इन्होंने खेला है और उनतीस के एवरेज से इन्होंने आपको फैंटेसी पॉइंट प्रोवाइड किया है। आप दोस्तों जीएल में करना हो तो कर लेना, क्योंकि देखो इनसे बेहतर हम लोग के पास ऑलरेडी चार पिक हो गया है, तो मैं दोस्तों इन्हें नहीं रख सकता हूँ। नीचे से दोस्तों आज के मैच के सबसे बड़े ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी आपके लिए हो सकते हैं ए सजा। सिलेक्शन परसेंटेज मात्र पाँच है, लेकिन बता दूं ये बंदा आपको दो ओवर कंप्लीट डेथ में बॉलिंग कराएगा और बैटिंग से भी दोस्तों आपको दस से पंद्रह रन स्कोर करके दे सकता है। बैटिंग ऑर्डर बहुत नीचे रहता है, लेकिन बैटिंग आया तो स्कोर करके देगा और दो ओवर कंप्लीट यार ये डेथ में बॉलिंग कराता है। तो पाँच परसेंट सिलेक्शन है। मिनी जीएल ग्रैंड लीग का ये सबसे बड़ा खिलाड़ी आपके लिए बन सकता है, ये बात का दोस्तों ध्यान रखिएगा। बात कर ले दोस्तों बॉलिंग सेक्शन से, फर्स्ट ऑप्शन आपको दिख रहा है एम इस्लाम, उतने खास नहीं है, ड्रॉप करके चलिएगा। डी इस्लाम को दोस्तों आप ट्राई कर सकते हो। देखो अभी तक एक ही मैच इन्होंने खेला है, एक मैच में इन्होंने दो ओवर बॉलिंग किए थे, एक विकेट लिए थे। खिलाड़ी बहुत ही अच्छे हैं क्योंकि इस साल इनका दोस्तों डोमेस्टिक का रिकॉर्ड मुझे काफ़ी ज़बरदस्त दिखा है। तो यदि खेलते हैं तो आप इन्हें मिनी जीएल ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो और ट्रम्प कार्ड दोस्तों आप इन्हें टेन मेंबर में बना सकते हो। नीचे से एडर्स दोस्तों ये आपको कंप्लीट दो ओवर पावर प्ले में बॉलिंग कराएंगे, डेथ में बॉलिंग नहीं कराते, दोनों ओवर दोस्तों ये पावर प्ले में बॉलिंग कराएंगे। यदि आप इन्हें रख रहे हो टीम में तो आप कोशिश करना सामने वाले के जो टॉप ऑर्डर है वो ड्रॉप होने चाहिए, क्योंकि देखो पावर प्ले में बॉलिंग कराते हैं तो किसका विकेट लेंगे, निश्चित ही ओपनर का विकेट लेंगे। तो ऐसे में आप ओपनर को ड्रॉप कर देना। मैं दोस्तों अभी के लिए इन्हें ड्रॉप करके चल रहा हूँ, लेकिन दोस्तों यदि एमसीसी की टीम फर्स्ट बॉलिंग करती है तो दोस्तों ये आपके लिए बड़े प्लेयर बन सकते हैं। नीचे से दोस्तों आप एस मंदापी को जरूर टीम में ट्राई कर सकते हो। दो ओवर कंप्लीट बॉलिंग करेंगे, एक ओवर दोस्तों ये डेथ में बॉलिंग करते हैं और एक ओवर दोस्तों ये मिड में बॉलिंग करेंगे। विकेट टेकर बॉलर है दोस्तों, सभी मैच में ये आपको एक विकेट दो विकेट जरूर प्रोवाइड करते हैं। पूरे टूर्नामेंट में देख लो तो अभी तक इन्होंने दोस्तों पूरे टूर्नामेंट में काफ़ी ज़्यादा मैच तो नहीं खेला है, चार ही मैच खेला है, लेकिन चार मैच में दोस्तों इन्होंने आपको 41 के एवरेज से फैंटेसी पॉइंट प्रोवाइड किए हैं। तो आप टीम में ट्राई कर सकते हो, क्योंकि देखो ऐसे भी दोस्तों हम लोग iccb के कोशिश कर रहे हैं कि मैक्सिमम हम लोग इनके ऑलराउंडर ले, नहीं तो बॉलर ले। That's why दोस्तों मैं इनको अपने टीम में रख रहा हूँ। देखो आप इन्हें ड्रॉप करना चाहते हो तो फिर ऊपर से आपको ये इधर को अपने टीम में जरूर रख लेना। मैं दोस्तों अभी के लिए एस मंदापी के साथ जा रहा हूँ। नीचे से लास्ट ऑप्शन का बात करें तो दोस्तों मेरे लिए होने वाले हैं पी वर्मा। बहुत ही अच्छे खिलाड़ी है, बहुत कम मैच खेले, मात्र दो मैच खेले टूर्नामेंट में, लेकिन दो ही मैच में इन्होंने आपको सत्तर के एवरेज से फैंटेसी पॉइंट प्रोवाइड किए। That means एक मैच में ये आपको सिर्फ और सिर्फ बॉलिंग से सत्तर फैंटेसी पॉइंट दे रहे हैं। तो कंप्लीट दोस्तों दो ओवर बॉलिंग करा रहे हैं और दो विकेट ले रहे हैं एक मैच में। तो मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट पिक है। ये नहीं खेलेंगे तो दोस्तों मैं किसी अदर को पिक कर लूँगा, जैसे ऊपर से आई इधर हो गए, मैं यदि उन्हें नहीं लेता हूँ तो उन्हें अपने टीम में रख सकता हूँ। यदि खेलेंगे तो दोस्तों आप फर्स्ट प्रायोरिटी इन्हीं को देना प्लीज़। आप मैं अभी दोस्तों अभी के लिए टीम में रख रहा हूँ। नीचे से एम मार्शल कंप्लीट दो ओवर ये डेथ में बॉलिंग करेगा, टीम में जरूर रख लेना, बहुत ही अच्छा आपको परफॉर्म करके देगा। अभी तक तीन मैच इन्होंने खेला है टूर्नामेंट में मात्र, लेकिन तिहत्तर के एवरेज से इन्होंने आपको फैंटेसी पॉइंट प्रोवाइड किए। एक मैच में ये आपको बॉलिंग से 73 फैंटेसी पॉइंट दे रहे हैं। कंप्लीट दो ओवर सभी मैच में बॉलिंग करेंगे, तो टीम में जरूर ट्राई करना दोस्तों, ठीक ना। और एक ट्रम्प कार्ड के रूप में तो नहीं, लेकिन यार इन्हें सिर्फ और सिर्फ जीएल में ट्राई कर सकते हो। कोंडूर का बात करें दोस्तों, स्मॉल लीग में दोस्तों प्लीज़ ड्रॉप करके ही चलना। बात कर ले दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन, तो दोस्तों इस मैच में मैं कैप्टन आई नेसर को कर रहा हूँ और वाइस कैप्टन दोस्तों मेरे आर गोरी रहने वाले हैं। लेकिन दोस्तों आपके लिए अदर ऑप्शन में आप के सुल्ला को जरूर ट्राई कर सकते हो, बहुत ही अच्छे खिलाड़ी है, विकेट टेकर बॉलर है और बैटिंग सेक्शन से दोस्तों आप जी बेरी को भी ट्राई कर सकते हो। ये दोस्तों आपके लिए स्मॉल लीग में अच्छे पिक रहेंगे। ग्रैंड लीग में दोस्तों आप किसी को ट्राई करना चाहते हो तो टी सरान बहुत ही अच्छे ऑप्शन रहेंगे। टी सापी जिसको मैंने दोस्तों नहीं लिया है, लेकिन आप उन्हें यदि टीम में रख रहे हो तो वो भी दोस्तों जीएल के लिए अच्छे ऑप्शन रहेंगे। एक्स्ट्रा ऑप्शन में दोस्तों आप नीचे से डी सिंह को और बता दो एम मार्शल को ग्रैंड लीग में जरूर करना। डी सिंह को तो दोस्तों आप स्मॉल लीग में भी कर सकते हो, लेकिन मार्शल को दोस्तों एक कॉम्बिनेशन जीएल का जरूर बनाना इन, इन पे बहुत ही अच्छे ऑप्शन रहेंगे आपके लिए। अभी के लिए दोस्तों ये मेरा फाइनल टीम है। हाँ, इसमें कोई चेंजेज मैं करूंगा, यदि कोई प्लेयर नहीं खेलता है तो दोस्तों मैं फाइनल टीम आपको फिर से प्रोवाइड कर दूंगा टेलीग्राम पे। और दोस्तों अभी तक आपने टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो दोस्तों कर लो। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में मिल जाएगा, साथ ही साथ दोस्तों आपको कमेंट सेक्शन में भी फर्स्ट कमेंट पिन किया हुआ मिल जाएगा, ज्वाइन कर लेना दोस्तों। और जो भी मैं फाइनल टीम आपको प्रोवाइड करूँ उसी के साथ दोस्तों आप कॉन्टेस्ट ज्वाइन करना और विन करना। और दोस्तों अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों आप यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना और सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों आप नोटिफिकेशन का घंटी जरूर बजा देना, जिससे दोस्तों मेरे वीडियो का आगे आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। फिर मिलते हैं दोस्तों आप सभी से नेक्स्ट t10 के वीडियो में। Take care, bye bye.